सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 21 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। ओके, 8 दिसंबर 2020 की worksheet है, class 8 की, विषय है हिंदी और टॉपिक है बच्चों जहाँ पहिया है। साइकिल प्रशिक्षण शिविर देखना एक असाधारण अनुभव है। किला कुरुची गांव में सभी साइकिल सीखने वाली महिलाएं रविवार को इकट्ठी हुई थीं। साइकिल चलाने के आंदोलन के समर्थन में ऐसे आवेग देखकर कोई भी हैरान हुए बिना नहीं रह सकता। उन्हें इसे सीखना ही है। साइकिल ने उन्हें पुरुषों द्वारा थोपे गए दायरे के अंदर रोज़मर्रा की घिसी पिटी चर्चा से बाहर निकलने का रास्ता दिखाया। ये नव साइकिल चलाने गाने भी गाती हैं। जो नई साइकिल चलाने वाली महिलाएं हैं, मतलब चालक, उन गानों में साइकिल चलाने को प्रोत्साहन दिया गया है। इनमें से एक गाने की पंक्ति का भाव है, ओ बहिना आज सीखें साइकिल, घूमे समय के पहिए संग। जिन्हें साइकिल चलाने का प्रशिक्षण मिल चुका है उनमें से बहुत बड़ी संख्या में साइकिल सीख चुकी महिलाएं अभी नई नई साइकिल सीखने वाली महिलाओं को भरपूर सहयोग देती हैं। उनमें यहाँ न केवल सीखने सिखाने की इच्छा दिखाई देती है, बल्कि उनके बीच ये उत्साह भी दिखाई देता है कि सभी महिलाओं को साइकिल चलाना सीखना चाहिए। उन्नीस सौ बयानवे में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के बाद अब ये ज़िला कभी भी पहले जैसा नहीं हो सकता। हैंडल पर झंडियाँ लगाएं, घंटियाँ बजाते हुए साइकिल पर सवार 1500 महिलाओं ने पुडुकोट्टई में तूफान ला दिया। महिलाओं की साइकिल चलाने की इस तैयारी ने यहाँ रहने वालों को हक्का बक्का कर दिया। इस सारे मामले पर पुरुषों की क्या राय थी? इसके पक्ष में आर साइकिल्स के मालिक को तो रहना ही था। इस अकेले डीलर ने, जो यहाँ का अकेला डीलर था, इसके यहाँ लेडीज साइकिल की बिक्री में साल भर के अंदर काफ़ी वृद्धि हुई। माना जा सकता है कि इस आंकड़े को दो कारणों से कम करके आंका गया। पहली बात तो यह है कि ढेर सारी महिलाओं ने जो लेडीज साइकिल का इंतज़ार नहीं कर सकती थीं, जेंट्स साइकिलें खरीदने लगी। दूसरे, उस डीलर ने बड़ी सतर्कता के साथ ये जानकारी मुझे दी थी। उसे लगा कि मैं बिक्री कर विभाग का कोई आदमी हूँ।
कुदीमी अन्नामलाई की चिलचिलाती धूप में एक अद्भुत दृश्य की तरह पत्थर के खदानों में दौड़ती भागती 22 वर्षीय मनोरमनी को लोगों ने साइकिल सिखलाते देखा। उसने मुझे बताया, हमारा इलाका मुख्य शहर से कटा हुआ है। यहाँ जो साइकिल चलाना जानते हैं उनकी गतिशीलता बढ़ जाती है। शब्दार्थ देखेंगे बच्चों। प्रशिक्षण शिविर का मतलब होता है सीखने के कैंप, जहाँ पर कुछ चीज़ सिखाई जाती है। आवेश का मीनिंग है जोश, रोज़मर्रा का प्रतिदिन, हक्का बक्का, चकित, वृद्धि, ज़्यादा। गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला क्वेश्चन है, साइकिल प्रशिक्षण शिविर में क्या क्या होता था? तो इसका आंसर लिखेंगे, एक जोश भरे गीत के साथ वह शिविर में प्रशिक्षण जारी रख रही थी। महिलाएं जो साइकिल चलाना जानती थीं वे भी शिविर में आकर साइकिल वह भी शिविर में आकर सीखने वाली महिलाओं का हौसला बढ़ा रही थी। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं बच्चों। जिन महिलाओं को साइकिल चलाने का प्रशिक्षण मिल चुका था वह महिलाएं क्या करती थीं? तो इसका आंसर लिखेंगे, जिन महिलाओं को साइकिल चलाने का प्रशिक्षण मिल चुका था वह नई नई साइकिल सीखने वाली महिलाओं को भरपूर सहयोग देती थीं। अब क्वेश्चन थ्री है बच्चों, प्रारंभ में पुरुषों ने इस आंदोलन का विरोध किया, परंतु आर साइकिल्स के मालिक ने इसका समर्थन क्यों किया, कल्पना कीजिए। तो इसका आंसर हम लिखेंगे, शुरुआत में पुरुषों ने इस आंदोलन का विरोध किया, परंतु आर साइकिल्स के मालिक ने इसका समर्थन किया क्योंकि आर साइकिल्स के मालिक की आय में वृद्धि हो रही थी, क्योंकि साइकिल बिक रही थी। यहाँ तक कि लेडीज़ साइकिल कम होने से महिलाएं जेंट्स साइकिल भी खरीद रही थीं। ये यहाँ पर आएगा पूर्ण विराम, ठीक है, यहाँ कर लेना आप। आर साइकिल्स के मालिक ने आंदोलन का समर्थन स्वार्थवश किया, ठीक है, क्योंकि इसमें इसका स्वार्थ था इसलिए उसने उसका समर्थन किया था। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, साइकिल की बिक्री को किन दो कारणों से काम करके आंका गया, पढ़कर बताइए। तो इसका आंसर बच्चों worksheet में से लिख लेना। देखिए, माना जा सकता है कि इस आंकड़े को दो कारणों से काम करके कम करके आंका गया। यहाँ कम की जगह काम कर लेना। पहली बात तो यह है कि ढेर सारी महिलाओं ने जो लेडीज साइकिल का इंतज़ार नहीं कर सकती थी, जेंट्स साइकिलें खरीदने लगी, ठीक है। दूसरे, उस डीलर ने बड़ी सतर्कता के साथ ये जानकारी मुझे दी थी। उसे लगा कि मैं बिक्री कर विभाग का कोई आदमी हूँ। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से यहाँ तक आंसर नंबर हो जाएगा फोर, आपकी worksheet में दिया हुआ यहीं से लिख लेंगे। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, गतिविधि महिलाओं का गांव में साइकिल चलाना किस प्रकार का परिवर्तन ला सकता है, कल्पना कर व बड़ों से सहायता लेकर लिखिए। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, महिलाओं का गांव में साइकिल चलाना निम्नलिखित बदलाव ला सकता है, जैसे पहला पॉइंट डालकर लिख देंगे हम, महिलाएं छोटे मोटे काम स्वयं कर सकती हैं। ठीक है, ये सब काम साइकिल की सहायता से होंगे। सेकेंड पॉइंट डालकर लिखेंगे, अपने उत्पाद को, यहाँ पर आपको कर लेना, अपने उत्पाद को गांव में ले जाकर बेच सकती हैं, इससे उनकी आर्थिक स्थिति सुधर सकती है। फोर्थ पॉइंट है, उनके समय और श्रम की बचत हो सकती है। फिफ्थ पॉइंट है, वह आत्मनिर्भर बन सकती हैं। ठीक है, आत्मनिर्भर मतलब सेल्फ डिपेंडेंट, उन्हें आ, किसी पर डिपेंड रहने की ज़रूरत नहीं है, वो अपना खुद काम कर सकती हैं। साइकिल की सहायता से कहीं भी जाना आना है उन्हें तो वो जा सकती हैं। ठीक है, कुछ सामान लेने जाना है या किसी काम से जाना है तो वो जा सकती हैं। तो ये आपकी बच्चे worksheet सॉल्व हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.